अगर मैं आपको कहूँ कि बिना एक रुपे के इन्वेस्मेंट किये, आप महीने के लापो रुपे कमा सकते हैं, तो आपका क्या रियेक्शन होगा? सोचिए, ये इतना आसान है कि आप इसे अपने घर के कमफर्ट से कर सकते हैं. चाहे आप स्टूडेंट हो या किसी जॉब में हो, आप इसको बहुत ही असानी से कर सकते हो. और सोचो, इस वक्त हजारों अंडर्ग्राउंड ओनलाइन हसलर्स ये ही कर रहे हैं और बहुत पैसा कमा रहे हैं. तो क्या आप भी इस out of the box opportunity को grab करके अपने career को एक नया mood देना चाहते हैं, तो जल्दी से like कर दो, क्योंकि आज जो बताने जा रहा हूं, वो online money making series का एक नया अध्याय है. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे secret के बारे में, जो आपको Fiverr Affiliate Marketing से earn करने के कुछ ऐसे राज बताएगा, जो आपने आज से पहले सुने ही नहीं होंगे. और सबसे खास बात, ये सब कुछ होगा AI की मदद से और totally free में. जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना. आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप बिना किसी technical skill के, सिर्फ अपने creativity और smart work से Fiverr के products को promote करके, हर दिन dollars में कमा सकते हैं. सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि Fiverr पर कैसे कुछ ऐसे unique services ढूणने है, जो market में high demand में है. फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप high converting content बनाएंगे chat GPD से, फिर कैसे आप उसे एक ऐसी जगा पे publish करेंगे, जहांपर Fiverr की services के लिए सबसे accurate targeting audience आती है. और यह secret step है मेरा and most important step of this video, जो आपको वीडियो देखके ही पता लगाना है. फिर कैसे Fiverr के affiliate link को create करना है and then अपने high converting content में उसको लगाना है और उसके बाद आपको से dollars गिरने हैं. यह सब कुछ मैं आपको step by step बताऊंगा. तो बस इस वीडियो को एन तक देखते रहिए और सीखिए कि कैसे आप भी बिना किसी extra effort के सिर्फ अपने laptop और internet का use करके हर दिन एक handsome income generate कर सकते हैं. तो चलिए बिना किसी देरी के इस exciting journey को शुरू करते हैं. So guys, सबसे पहले आते हैं Fiverr पे. क्योंकि Fiverr से ही हमें उस service को उठाना है, जिसको promote करना है और जिसके affiliate income से हमें ताबर तोड earning करनी है. तो इसके लिए Fiverr.com को open करो और join in करने की ज़रूत नहीं है. उसके लिए सबसे पहले आपको काम क्या होगा पता है? आपको ढूनना प services का. यह वो services हैं जो कि Fiverr में सबसे ज़्यादा अबिकते हैं. जैसे कि इस टाइम पे सबसे तापर तोड बिक रहा है AI artist, logo design, wordpress, voiceover, video explainer, social media, SEO और भी बहुत सारे चीज़े. तो यह कुछ ऐसे services हैं किनी चुनी जो कि Fiverr में काफी ज़्यादा बिकती है. तो step number one यह हो गया कि हमें एक popular service ढूड़नी है. अब इन में से आपको वही पिक करना है. यह ध्यान अगना ऐसा नहीं कि आप सब पे काम कर रहे हो. वो ढूड़ना है जिस पे आपको काफी जादा knowledge है. अगर आप knowledge के बिना कोई भी उठाले तो है. For example, मुझे translation पे knowledge नहीं है. मुझे नहीं पत do. That is our step number one. Step number two. अब जैसे मैं इसको open कर लेता हूँ for example के लिए. अब मेरा यह open हो गया. So guys, now, अब जैसे आप services को file कर लेते हैं, आपको आना है बिल्कुल नीचे. जब नीचे आते हैं, यहां पर आपको जाना है affiliates पे. क्योंकि अब आपको account बनाना है Fiverr का affiliate account. Let's click on it. एक आपको बता देता हूँ कि इसमें आपको earning के फायदे कैसे होंगे. जैसे कि let's do one thing. इसके commission plan पे चलते हैं और commission plan पे मैं आपको बताता हूँ कि आप कितना earn करोगे. Guys, आप यहां पर $150 per sign up पे भी earn कर सकते हैं. आप per sign up का मतलब क्या है? जैसे ही कोई आपका audience एक ऐसी service को buy कर करता है. जो कि इस plan range में आते हैं तो आपको flat $150 per purchasing के मिल सकते हैं. $150 मतलब तक्रीमन 10,000 रुपे से जादा. एक तो यह है Fiverr CPA और एक Fiverr Hybrid है. आप कौन सा join करोगे आप देख लेना. Fiverr Hybrid पे क्या होता है? कि $10 मिलेंगे per sign up मतलब per purchasing पे जिससे जो भी आपका service purchase करता है. एक बार ले लिया जाता है. कोई भी ऐसा like you know business या कोई professional तो वो क्या करता है? वो continue रखता है कि मेरी services तो ongoing services है. Like SEO. SEO कोई one time पे करेगा. वो पे करेगा हर महीने का. तो तब आपका जो revenue बनता है Fiverr के अंदर. उसका 10% जो है वो आपको दे दिया जाता है. That is Fiverr Hybrid. तो अब आ something guys. आपको step बता देता हूँ. मेरा अरड़ी बना हुआ है. तो वो मुझे करने की जरूत नहीं है. अलाकि मैं Fiverr पे नहीं कर रहा हूँ. लेकिन मैंने start कर दिया है. मैं आपको दिखाऊंगा पूरा process कि इसको कैसे किया जाता है. तो guys. अब जल्दी से आप वापस आजाओ join now पे और अब हम करेंगे Fiverr को join. Fiverr affiliate को not Fiverr के main services को. तो guys. इसमें मैं आपको बता रहता हूँ. क्या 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 करना है. For example. आपका first name वगरा जो भी है. मेरा अरड़ी है. इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँगा. जैसे कि दिखा रहा है. So I know it. अचा. अब password वगरा बना कर दिया यहां पर. But आपके case में अगर नहीं है. तो आप no कर सकते हो. No करते हो ना. तब भी आपको account मिल जाता. कोई attention नहीं है. Country में India. Language में English. और Skype अगर नहीं भी है. तो छोड़ दो. क्योंकि यह mandatory step नहीं है. जैसे आप next पे click करोगे. फिर उसके बाद थोड़े और steps मुझे तो next जान नहीं देगा. मैं इस step को पूरा ही नहीं कर पा रहा हूँ. फिर दूसरे ही में ready से करना पड़ेगा. जो कि मैं करना फिलाने चाहता हूँ. Next step में आपसे पूछा जाएगा. कि आपका traffic source है. उसमें किस step का audience आता है. वगरा वगरा. बलब interview type question. और उसके बा आता हूँ. विकर्स मैंने just recently इसको join किया है. Let's open it. विकर्स मैं इस पर काम start करने वाला हूँ. और वो exactly same काम जो कि मैं आपको आज बता रहा हूँ. तो let's click on login. देखरो मेरा अरड़ी है. Login पर click. तो guys अब सब कुछ आपको zero zero दिख रहा है. विकर्स में अभी नया account है. तो zero ही रहेगा. तो guys अब आपको यहाँ पर क्या करना है. Simple marketing tools पर जाना है. यहाँ पर default and deep links पर click करना है. और यह है आपका वो link जिसको अब आपको हर ज कर रहे हो. तो यह कोई product तो है नहीं कि लोग इसलिए बाइ कर रहे हैं. आपको पकड़ने के लिए आपको क्या करना पड़ता है. वेट करो. बता ही तो रहा हूँ. क्योंकि आप जो मैं आपको बताने वाला हूँ. वो है इस पूरे session का next level और सबसे बड़ा game. That is what I am telling you guys. अ अब आप क्या करोगे? अब आप एक next tab open करोगे. यह हमारा step number 3 होगा. वो होगा chat gpd. Guys, chat gpd से मुझे अब एक ऐसा काम करवाना है. जिससे मैं एक ऐसा content बना पाऊँ. एक ऐसा content जो की उन लोगों को target करेगा. जो की professionals होगे, जो की business owners होगे. जिनको fiber services की जरूरत होगी. उस article को LinkedIn में ही promote करने वाला हूँ. जिससे LinkedIn से best target audience मुझे कहीं मिल ही नहीं सकती fiber services की affiliate marketing के लिए. और अप यकीन मानो, जो LinkedIn के अंदर जो professional या जो accounts होते हैं, वो well off accounts होते हैं. मतलब, they people are pretty much aware about fiber के services क्या होती है, बगरा बगरा. सिर्फ उनको थोड़ा सा धका मारना होता है. थो या फिर खुद business services प्रवाइड कर रहे है, तो उनको अपने लिए जो services चाहिए होती है, वो actually में उनको buy करना होता है, hire करना होता है professionals को. तो इसलिए LinkedIn से best नहीं हो सकता. लेकिन LinkedIn के अंदर content कुछ ऐसा होना चाहिए, जो कि उन लोगों को attract करें. वरना वो लोग smart लोग तो हो वरना मैंने एक ऐसा prompt बनाया है, जो आपको एक ऐसा content बनाके देगा LinkedIn के लिए, बस जिसको post करते रहना है आपको LinkedIn में जाके, और वो post आपके audience को nice if attract करेंगा, बलकि इतना valuable post होगा, कि लोग पढ़ेंगे, like share करेंगे, मतला पुरा engagement दिखाएंगे अपना, और तो और आपके followers भी बढ़ेंगे, और हो सकता, पर connections में ऐसे से लोग connect हो जाए, जो कि आपसे खुद services मागे, फिर तो आपका affiliate link share करना बहुत ही आसान हो जाएगा, तो उस type के content को बनवाने के लिए, मैंने खुद बैटके, बड़िया सा prompt engineering करके, guys, इस prompt को मैंने यहाँ पर बनाया है, एक चीज मैं बता दूँ आपको, कि मैं यह जो prompt है, आप लोगों से share करने वाला हूँ मेरे whatsapp channel में, तो whatsapp channel का link नीचे है, जल्दी से जाओ, उसको join करो, और वहाँ से इस prompt को जल्दी से उठा लो, इस prompt को खले इस्तमाल करना है, and your job is done, अच्छा, इसके साथ एक और चीज बता और आप जो चाहोगे, चैट GPT से निकलवा सकते हो, prompt engineering ही एक ऐसा तरीका हो सकता है, जिससे आप चैट GPT का सबसे best use कर सकते हो, वरना आप भी वही करोडों की तरह होगे, जिब खली चैट GPT से खली normal इस्तमाल कर रहा है, लेकिन outcome वैसा ने निकल रहा है, जैसा कि निकलना actually चैट GPT से चाहिए, चैट GPT आपके सुबह उठने से लेके रापको सोने तक हर चीज में काम आ सकता है, लेकिन आपको नहीं पता कि कैसे काम आ सकता है, उसके लिए na prompt engineering आना चाहिए, उसको prompt देना आना चाहिए, और ऐसे prompt जिससे answer वही आए, जो कि actually में आपको चाहिए तर ना कि एक ऐसा answer जो कि Google में कहीं भी available है, नहीं, उसे कहते हैं prompt engineering, उसके ओपर मैंने एक बहुत ही affordable course निकाला है, लेकिन vast content के साथ, जिसको समझना भी आसान है, चाहिए आप बिल्कुल new हो चैट GPT में, या AI के इस दुनिया में, आप आराम से सीख जाओगे, लिंक description पे है, जल्ली से ले लो, early bird discount चल रहा है, अभी launch नहीं हुआ है, लेकिन जो लोग launch होने से पहले ले रहे हैं, उनके लिए खाली वो amount है, अचा, अब देखो मैं कहा कर रहा हूँ, इस prompt को मुझे copy करना है, और यहाँ पर खाली दो जगा है, जहाँ पर आपको changes करने है, जहाँ पर म enter करूँगा, अब मुझे services लिखनी है, कि जिस services के ऊपर, आज मैं दुनिया को convince करने वाला हूँ, यह service को Fiverr में जाके ले लो, वो क्या करोगे, जैसे मैंने बताया था, कि आपको Fiverr में आना है, और Fiverr में आने के बाद, अब आपको popular services को ढूणना है, अब popular services, जैसे कि मै already देखो, मैं logged in हूँ, तो मुझे popular services ऐसे नहीं दिखाएगा, यह आपके search के history के based पे, आपको उनी gigs को recommend करेगा, जो की आप देखती हो, लेकिन for example, मुझे यार है, कि SEO एक बहुत बड़ा popular service था, उसके platform पे, in the home page, तो मैं क्या करूँगा, मैं digital marketing में जाओंगा, और SEO पे जा video, like this, let's do one thing, मैं इसको off page पे click करता हूँ, अब मैं इस off page SEO को यहाँ से right click करूँगा, और यहाँ पर आके, दो जगा पे changes करूँगा, जहाँ जहाँ फाइवर service लिखा है, महाँ पर होपर मैं इसको replace कर दूँगा, like this, guys आप आप यकीन माना होगे, कि इसका result क्या आने वाल ह करो, ना इसके content ने, जो सिर्फ response आएगा, मेरे prompt engineering से, ना इसने convert करना शुरू कर दिया, LinkedIn audiences को तो मुझे बताना, आप खुदी पढ़ लो दोस, अब यह है, वो particular response, जिससे US की audience आप target करोगे, क्योंकि यह US tone के अंदर लिख रहा है, एक ऐसा content लिख रहा है, जो इन services को ऐसे promote करेगा, कि वो promotion भी count ना हो, एक value form में आपका audience जो है, वो आप से connect हो जाएगा, बस देखते जाओ, मैं आपको बता रहा हूँ, देखो, इसने start क्या किया, इसके start होने से पहले मैं आपको बता दू, मैंने prompt किया दिया, इस देखो, prompt, देखो, assume you are an article writer for last 10 years, you know how to write a valuable business articles on LinkedIn to attract relevant connections, today you need to write an article for 600 words, your main objective is to write the article, is to create a demand of this service, among professionals and businesses on LinkedIn, but make sure your article is not sound like a sales pitch, sales pitch नहीं कांट रना चाहिए, तो do the following while writing, तो अब मैंने कुछ उसको उसको क्रेटरिया दिया कि इन क्रेटरिया इसको फॉलो करना है, try to keep pushing the readers towards hiring someone, मतला अब पूरे content या अंदर ना, जो रीड कर रहा है, उसको ध कामार तो रहो, push कर तो रहो, little little push की बंदा hire कर ले Fiverr से किसी services को, गाइस उसी base में आप देखो, इसने content लिखके दे दिया, just look at it, और अगर आपको मैं दिखा हूँ, तो आप यहाँ पर देख लोगे, इसने answer दिया, in today's digital era, business and professionals are in a constant race to outline competitors and capture the tension of the target audience, M is the ocean of an online strategy, बगर बगर, content में थोड़ा-thोड़ा push कर रहा है, किसी को hire करना है, तो guys मेरे पास अभी time नहीं पढ़नेगा, लेकिन मैं आपको एकाम करता हूँ, मैं आपको बोलता हूँ कि pause करो, और मैं article को थोड़ा-thोड़ा नीचे करता जाऊंगा, आप परते जाना, and you will read the whole article, कि कितना amazing article जो है, इ इधा, chink, in your digital error, embrace this powerful tool to elevate the business in the digital domain, for those ready to take the leap, Fiverr offers a plethora of experiences of off-page SEO experts, who can tailor solutions for your specific needs, it's time to turn the tide of the favor and let SEO unlock new horizons of your business, it's an a call to action, I hope guys, you have read your content, now you have to copy this article, and now you have to go to LinkedIn, this is the fourth step of our today's video, so guys, guys, LinkedIn में जाने के बाद, अब आपको अपने profile पे, guys, लगे हात हो, आप जल्दी से LinkedIn में मेरे connection पे आजाओ, क्योंकि मेरे साथ connected रहोगे LinkedIn पे, तो बहुत ज़दा professionally हम बाचित कर सकते हैं, professionally एक दुसरे के साथ, बहुत भी और सारी चीज़े, जो professional level पे होती है, वो कर सकते हैं, so, आप connect ज़रूर कर सकते हैं, now, let's do one thing, मैं क्या करूँगा, मैं अपने profile पे जाऊँगा, और right article पे click करूँगा, and यही वो जगह है, जिस पे आपको सब स्यादा खेलना है, now, रिशे के इश्रॉई पे next करते है, and अब मुझे क्या करना है, यह रा, say hello to smoother editing and publishing, वगर अगरा, आप इसको enter कर दो, यहां से यह delete कर दो, call to action, यह हमारे समझने के लिए कि call to action क्या होता है, why we need export, इसको खली आप style में जाके, heading to कर दो, practical steps, heading to, बोल्ड तो करी दो, बोल्ड, बोल्ड कर सकते हो, just it's a decoration, मैं content decoration कर रहा हूँ, बाकी आप समझ जाओगे, beyond the website, इसको आप कर सकते हो H1, क्योंकि यहां पर why off-page SV matters हो, guys, आपका content तयार है, अब आपको क्या करना है, आपको सिफ next करके इसको publish करना है, अगर आपके पास कोई इसकी image है, हाला कि मुझे नहीं लग रहा, मुझे image की जरफ पढ़ेगी, so just इसको next पे click करो, and your job is done, tell your network, मतलब जो आपके connections में है, उनको बताओ कि यह article किस चीज़ का है, hashtag कर दो, and that's it, publish पे click कर दो, guys, now, अब अगर मेरे for example, 5000 connections है, तो 5000 connections को इस article का एक, वो जाएगा, notification जाएगा, मतलब notification बो यह, जैसे भी balloon के timeline पे आएगा, और वहां से लोग इस article को पढ़ेंगे, और जिस article के अंदर, अच्छा, एक पेज को कॉपी करना है, क्योंकि यही वो landing page है, जिसको आप यहाँ पर promote कर रहे हो, off-page SEO, वापस आना है, enter कर देना है, do, your job is done, guys, अब इसमें से, आप CPA वाले को कॉपी कर लो, और इस particular, जो URL को, यहाँ पर आके, LinkedIn पे, आपको जहां जहां link देना है, for example, खास का जो नीचे ह अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर, fiver, offers, plethora of experience, SEO page experts, इसको copy करते हैं, और यहाँ पर आके, मैं link को यहाँ पर, as in hyperlink करता हूँ, that's it, guys, अब यह बन गया, आपके लिए call to action, जो seriously, यहाँ पर क्या है, कि यह आपके sincere लोग है, तो वो content पढ़ते भी है, समझते भी है, और उस कुछ नहीं करना है, LinkedIn जो बोल रहा है, बस वहीं करना है, tell your network that your article is about, tell my LinkedIn network, what this article is about, in 200 characters, यह बही तरफ से है, इनकी तरफ से नहीं है, and five relevant hash tags, enter कर दो, guys, आपके लिए यह बन क्या गया, जो यहाँ पर होना चाहिए, बस that's it, तो आप देखो, यहाँ पर, इसने यह भी कर दिय है, so guys, now also copy करो, that's it, discover the transformative impact of off-page SEO on business growth and digital success is my latest article, off-page SEO, digital marketing, इन सब पे इसने क्या कर दिया, अच्छा खासा, एक hashtag दो ना दिया, guys, इसके बाद आप सिधा publish पे क्लिक कर दो, the moment you will click on publish, your job is really, really done, so guys, यह वो कहानी है, जिसके अदर मैंने step by step आपको समझाया है, कि Fiverr से से freelancing services, gigs ब strategically और technically sell करके भी, आप earn कर सकते हो, मतलब, यहाँ पर, आप कोई भी services नहीं provide कर रहे हो, आप नहीं जरे अपना कोई भी time, या, आप नहीं जरे अपना कोई भी, you know, client के service, आप जो services दे रहे हैं, काली उनको promote कर रहे हैं, your job is done, आपको $500, जो है, up to $500, चलो, मैं आपने आपक करता हूं, date to $500, आपको मिलते रहेंगे, जैसे कोई इन services को लेगा, आपका काम सिर्फ एक ही रह गया, कि आपको जादा से जादा ऐसे article बनाने हैं, almost her services पे, और उसको आके यहाँ पर LinkedIn में promote करना है, because LinkedIn is the perfect platform to target the right audience for these services, guys, अभी तक मैंने आपको like करने के लिए बोला, नहीं अभी बोला था, अभी तक बहुत लोग चले भी गयोंगा, जो लोग लाइफ में सिर्फ, you know, content को देखने आते हैं, कुछ समझ के करने ही नहीं आते हैं, जो लोग अभी तक रुके हैं, वो एक loyal मेरे viewer ही नहीं है, खाली, वो life में कुछ achieve करना चाहते हैं, इसलिए वो इतना time अपना, एक valuable content को देते हैं, like जरू करना और share करके मेरे इस वीडियो के reach को बाने की कोशिश करना, उसे motivation अप जाता है, और मैं इस साथ के content को फ्री में आप लोगों के लिए ला सकता हूँ, तो make sure इसको share करना, comment में आप मुझे जरू बता सकते हो, कि आपको आज का वीडि में ऐसे ही किसी धमाकेदार, धमाग ठनकाने टाइप का कोई content जो कि आपके life में एक और value add कर सकता है, तो तब तक के लिए guys यूही सीखते रहिए और धमाग ठनकाते रहिए, बाई guys